तुम जिस चीज के तलाश में थे, तुम जिस चीज के लिए प्रात्ना कर रहे थे, वो तुम्हारी ओर आ रहा है थोड़ा धीरज रखो, थोड़ा शान्त हो जाओ, तुम्हें जहां होना शाये था, तुम वही हो, जहां तुम्हारा जगा है, अब तुम वही हो जिस रास्ते तुम्हारे लिए चुना गया है, जिस रास्ते पर तुम्हें चलना है, उस रास्ते को अपना लो, उस रास्ते को गले लडा लो, मुझ पर भरोसा रखो, और अपने च्छाओं को जरो रोख के रखो, जो तुम सपने देख रहे हैं बरसों पहले, जो तुम सपने देख रहे हूं आज, ये सपने अब बदलने वाला है, तुम्हारा जीवन की खुश्या यही नहीं रुख जाएंगे, बहुत कुछ आएंगे तुम्हारे जीवन में, बहुत प्यार, वो जो इच्छा तुम्हारे मन में थी, उसका अभियक पूरा होने का समय जो आ गया है, आपके स्वस्त में भी सुधार आने वाला है, और धेर सारा प्यार, आपको मिलने वाला है, जरा अपने आपको संभाल कर रखो अपने आपको संभाल कर रखो तुम्हें उस सफलता की मुकाम पर पहने से कोई नी रोख सकता क्योंकि जब हम तुम्हारे साथ तुम से जुड़ गए हैं तो तुम्हें सफलता भी मिल जादा जब आप सोचते हो कि जिन्दगी में अब कोई आशा नहीं रही गई तब भगवान श्री कृष्णी कहते हैं कि मेरे इस हाथ को ठाम कर एक बार जरा मेरे इस हाथ को ठाम कर दो दोखें और मुझे जो रास्ता है तुम्हारे ये जो रास्ता मैं न चुना है जिसने भी तुम्हारा कभी दिल दुखाया है, कभी भी किसी भी समय तुम्हारा दिल दुखाया है, तुम्हें नीचा गिराने की कोशिश करी है या फिन नीचा गिराया है, मेरे हाथ को थामो, मैं तुम्हें उन सब के सामने उचा दिखाऊंगा भगवान श्री कृष्णी ने हमारा रास्ता हमारे जीवन का रास्ता पहले से बना कर रखाए अब भगवान श्री कृष्णी हमें संभाल रहे हैं इस तरहा से संभाल रहे हैं कि जो रास्ता भगवान श्री कृष्णी ने हमारे लिए बना कर रखाए ताकि उस रास्ते पर हम सही तरह सच भगवानशी कृष्ण को तो पता है कि जो तुम्हारी लिए तुम्हारी जीवन में जो भी जरूरत है वही तुम्हारे लिए तुम्हें भेजेंगे जब भुगवाशी कृष्टि तुम्हें सूचे मुकाम तक पहुचाना चाहता है तुम्हें आशिरुवाद देना चाहता है इस बड़ी मुकाम तक जाने के लिए तभी वो बड़ी से तुफान तुम्हारी और आए तुफान को सुनकर डर मत जाना यह तुफान क्यों आती है पता है क्योंकि जब बारिश होती है तभी पेर पौद्ये मिकलते हैं इसलिए इस तुफान का सामना करने का शक्ति तुम्हें मिल जाएगी भगवाशी कृष्टि से तभी तुम्हें उचे मुकाम तक पहुच पाओगे राधिये राधिये